एक विज्ञापन चला करता था, फेविकोल का मजबूत जोड़ है छूटेगा नहीं। उस विज्ञापन को अगर अशोक गहलोत Rajasthan के मुख्यमंत्री की भाषा में कहें तो मुख्यमंत्री की कुर्सी मुझे नहीं छोड़ रही है। जी हां, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बहुत सारे सवालों का जवाब दिया है। हालांकि दो दिन पहले ही वो सचिन पायलट पे इशारों इशारों में हमलावर थे, लेकिन आज फिर फॉरगेट एंड फॉरगिव वाला बयान दोहरा दिया। अशोक गहलोत का ये स्टाइल रही है कि वो एक पिंच मारते हैं सचिन पायलट के खेमे पे और फिर कह देते हैं भूलो और भूल जाओ, फॉरगेट एंड फॉरगिव, भूलो और माफ करो। लेकिन क्या सचिन पायलट माफ करेंगे? उनकी जो एक बड़ी यूएसपी है सचिन पायलट की कि वो सीधे सीधे व्यक्तिगत हमलावर नहीं होते हैं। हालांकि उन्होंने सरकार और व्यवस्था को लेकर बड़ी रैलियां और प्रदर्शन भी की और उन्होंने साफ कहा कि मैं भूलूंगा नहीं युवाओं के पैरों को, छालों को। हालांकि सचिन पायलट को अभी तक यह बात याद है या नहीं, इस पे हम टिप्पणी नहीं करेंगे। लेकिन अशोक गहलोत की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो Rajasthan के चुनावों से पहले कई मायनों में अलग रही हैं। अशोक गहलोत वैसे तो अंग्रेजी माध्यम के विद्यालयों और अंग्रेजों की पैरवी करते हैं, लेकिन अंग्रेजी के सवाल का जवाब नहीं दे पाए वो। उन्होंने कहा अंग्रेजी के सवाल पवन खेड़ा से पूछिए। Rajasthan आठ करोड़ की आबादी वाला प्रदेश है, तीन लाख बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर का एरिया है। ऐसे में मुख्यमंत्री का अंग्रेजी दान नहीं हो पाना थोड़े अलग तरह की माहौल को या अलग तरह के सवालों को खड़ा करता है। उस पर हम फिलहाल नहीं जाएंगे, लेकिन लेकिन बात करते हैं कि अशोक गहलोत से मुख्यमंत्री की कुर्सी क्यों नहीं छूट रही। इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अशोक गहलोत के जो जवाब रहे बड़े लंबे और इस तरह के रहे। मैं राज्यसभा की एक देख रहा था रिटायरमेंट पार्टी। जी हाँ, राज्यसभा उच्च सदन है, कभी पूरा खत्म नहीं होता, लेकिन वहां सदस्य दो तिहाई सदस्य, एक तिहाई सदस्य हर दो साल में रिटायर होते हैं। तो रिटायरमेंट हो रहा था राज्यसभा के प्रतिपक्ष नेता गुलाम नबी आजाद का। गुलाम नबी आजाद ने एक जिक्र किया कि मैं जब पहली बार मंत्री बना तो संसद में जवाब देना मुझे, मैं कहीं सवालों में घिर नहीं जाऊं, मैं किस तरह से फेस करूं मीडिया को, तो मोतीलाल वोरा जो कि कांग्रेस में मध्य प्रदेश के बड़े नेता थे, उन्होंने मुझे गाइड किया कि आप जवाब थोड़े लंबे कर दीजिए और थोड़े से उबाऊ कर दीजिए, ताकि सवाल प्रतिप्रश्न करने वाले लोग जो है उन्हें थोड़ा सा, तो यही आज अशोक गहलोत इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में करते दिखे। उनसे सवाल पूछे जा रहे थे, लेकिन वो फिर योजनाएं, पच्चीस लाख का बीमा और वहां लौटा ला रहे थे। लेकिन सीधा सा सवाल था कि सचिन पायलट खेमे के लोगों को कितने टिकट दिलाएंगे, तो उन्होंने कहा कि नहीं, किसी के टिकट काटे नहीं गए हैं, मैंने किसी का विरोध नहीं किया है। उनसे जब सवाल पूछा कि क्या आप फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे, मौसमी सिंह आज तक के संवाददाता ने, तो उन्होंने कहा कि आ, मैं कुर्सी छोड़ना चाहता हूं, ऐसा एकमात्र मुख्यमंत्री होगा देश में जो ये कह रहा है कि मैं कुर्सी छोड़ना चाहता हूं, लेकिन कुर्सी मुझे नहीं छोड़ रही। तो ये फेविकोल का मजबूत जोड़ है, यह कैसे डिस्क्राइब होगा, जनता को इसे देखना चाहिए कि किस तरह से एक सवाल है और उसका क्या जवाब है। उन्होंने आरोप लगाए जो केंद्र की सरकार है नरेंद्र मोदी पे, ईडी, सीबीआई और तमाम तरीके की बातें कही। किरोड़ी लाल मीणा जो धरने पे बैठे थे 500 करोड़ का आरोप लेते हुए, उन्होंने उसका भी जवाब दिया। हालांकि वहां 500 करोड़ तो नहीं, लेकिन कुछ पैसा और गोल्ड मिला है। बहुत सारे लॉकर्स की अभी जांच जारी है। उन्होंने कहा है कि मेरी सरकार भ्रष्टाचार मुक्त रही है। पेपर लीक, ईडी और ईडी की कार्रवाई और लाल डायरी शायद आज किसी ने उठाई नहीं, लेकिन अशोक गहलोत के जवाबों में थोड़ा सा अलग तरह का एक एक पिच नजर आया, जिसपे Rajasthan के चुनावों में अंदरूनी चीजें भी अलग तरीके से दिखने वाली हैं। आप देख सकते हैं कि वो नहीं बोल रहे कि सूची क्यों नहीं आ रही, वो ये नहीं बोल रहे हैं कि मुख्यमंत्री का चेहरा पार्टी की ओर से कौन होगा, वो सीधा गांधी परिवार पे ले जाते हैं। वो ये कहते हैं सोनिया जी के आदेश पे बना राहुल गांधी की, जबकि एक दिन पहले ही राहुल गांधी की मीटिंग में क्या हुआ ये तमाम मीडिया में बाहर है कि उन्होंने सिंगल पैनल नामों पे राहुल गांधी ने आपत्ति जताई है, लेकिन फिर भी अशोक गहलोत बने हुए हैं, अशोक गहलोत रेस में बने हुए हैं। और इस रेस में बने होने का पायलट खेमा क्या सोचता है? टिकट की लिस्ट आने से ठीक पहले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का ये बयान किस दिशा में ले जाता है चीजों को। प्रियंका गांधी की एक दिन बाद Rajasthan में रैली है, मौसमी सिंह को जवाब देते हुए अशोक गहलोत कहते हैं कि मुख्यमंत्री का पद मुझे नहीं छोड़ रहा, लेकिन मुझे लगता है अशोक गहलोत फिर वहां थोड़े से चूकते हैं, फिर वो उसे डिस्क्राइब करने की कोशिश करते हैं कि नहीं मैं ये नहीं कहना चाह रहा था, मेरा कहने का मतलब ये है। तो इस तरह से ये है कि अशोक गहलोत उम्र के अंतिम पड़ाव में, उम्र के उत्तरार्ध कह सकते हैं अंतिम पड़ाव की जगह, तो उस उम्र के उत्तरार्ध के अंदर जब राजनीति कर रहे हैं, कुछ चीजें भूल रहे थे तमाम, तो यह है कि कॉन्फिडेंट जो इलेक्शन फाइटिंग है उस पे कई तरह की चीजें निकल के आएगी चुनाव के बाद में और चुनाव के दौरान, चुनाव से पहले भी आएंगी और वो लगातार आती जा रही हैं। सचिन पायलट फिलहाल मीडिया से मुखातिब नहीं हुए। एआईसीसी में अशोक गहलोत की कॉन्फ्रेंस करवाई है कांग्रेस ने, तो क्या सचिन पायलट की कॉन्फ्रेंस भी करवाएंगे? क्योंकि राहुल गांधी ने नाराजगी गौरव गोगोई से भी जताई है कि आपको सिंगल पैनल के लिए Rajasthan में इस कमेटी का प्रभारी नहीं बनाया गया था, हमारे पास सर्वे हैं। मतलब राहुल गांधी अब बहुत तरीके से काम कर रहे हैं। राहुल गांधी ने जिस तरह से अपनी छवि बदली है और जिस तरह से कांग्रेस में वो रिफॉर्म चाहते हैं, शांति धारीवाल के टिकट को लेकर जिस तरह से गांधी परिवार की आपत्ति आई है, उससे निश्चित तौर पर अशोक गहलोत बैकफुट पे हैं और इसी बैकफुट को फ्रंट फुट पे दिखाने के लिए कांग्रेस की ओर से डिजाइन की गई आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की अशोक गहलोत जो है वो कहीं कमजोर या कमतर नहीं है। तो एक बार थोड़ा सा झटका देना और फिर उभारना, ये एक पॉलिटिकल स्विचिंग है, बेसिकली कोशिश है कि किस तरह से मुख्यमंत्री को मजबूत दिखाया जाए, जबकि गांधी परिवार उनसे नाराज हैं सीधे तौर पे। और यह जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है यह मुख्यालय की ओर से कोशिश की गई है कि आपको बता दें कि 25 सितंबर वाली घटना के जो मुख्य आरोपी रहे हैं धर्मेंद्र राठौड़, शांति धारीवाल, महेश जोशी, उनके टिकटों को लेकर लगातार बात चल रही है कि उनका टिकट काटा जा रहा है। हालांकि महेश जोशी का टिकट कट रहा ऐसी बात आ रही है, शांति धारीवाल का टिकट कट रहा है ऐसी बात आ रही है, धर्मेंद्र राठौड़ का टिकट ही नहीं था, वो एक ही बार चुनाव लड़े हैं, निर्दलीय लड़े हैं, और कभी वो बानसूर से मांग रहे थे, कभी अजमेर जाते हैं, कभी पुष्कर, फिर मकराना की बात चली, मसूदा की बात चली, तो वो खुद स्टेबल नजर नहीं आते कि कहां से वो तैयारी कर रहे हैं। और एक पर्टिकुलर क्षेत्र जहां कम से कम तीन लाख वोटर होते हैं, उन लोगों के लिए उन्होंने क्या किया और उस एरिया के लोग आपको क्यों वोट दे कि आप मुख्यमंत्री के खास हैं या आप Rajasthan सरकार में एक कृपाधारित पद रखते हैं कि भाई आप खास हैं इसलिए आरटीडीसी के चेयरमैन, तो उस इलाके के लोग वोट क्यों दे, यह एक बड़ा सवाल जो टिकट डिसाइडिंग करने वाले लोग हैं उनके सामने खड़ा होता है। ऐसे में धर्मेंद्र राठौड़ का जो पॉलिटिकल स्टेटस है उस पर एक बड़ा सवाल हुआ और सवाल के चलते उनका टिकट जो है उस पे, उस टिकट पे ही सवाल खड़े हो रहे हैं, मिलेंगे नहीं मिलेंगे। लेकिन कुल मिला के हम बात कर रहे थे अशोक गहलोत की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आ, कुछ नया नजर नहीं आया, ये समझ नहीं आया कि प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की गई। फॉरगेट एंड फॉरगिव, ये तमाम बातें जो है वो रिपीट हुई। पवन खेड़ा टोकते रहे पत्रकारों को कि आप सवाल मत रिपीट कीजिए। तो अगर आप पिछले दो पांच चार महीनों के तमाम बयान देखेंगे तो तमाम ही बातें रिपीट थी, अडानी, अंबानी, ईडी, सीबीआई, सचिन पायलट, लेकिन कुछ नया, और वही गैस सिलेंडर, वही पच्चीस लाख का बीमा, लेकिन कुछ भी नया नजर नहीं आया। ऐसे में एक दिन पहले जो मीडिया में अशोक गहलोत और उनकी टीम को लेके जो समाचार आए कि किस तरह से केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में मुख्यमंत्री को उनके द्वारा सुझाए गए सिंगल पैनल नामों पे गांधी परिवार की आपत्ति झेलनी पड़ी, कड़ी आपत्ति झेलनी पड़ी, उसको किस तरह से सेटअप किया जाए, तो यह प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखने को मिला। तो Rajasthan की राजनीति में तमाम तरह के नए समीकरण बदल रहे हैं, नए माहौल बन रहे हैं, उन पे नजर रखने के लिए आप सब्सक्राइब करें thinq 360 और हमारे साथ जुड़े रहें। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि हम अपने ये जो प्रस्तुतिकरण है, प्रेजेंटेशन है, इसमें और क्या सुझाव सुधार कर सकते हैं।